धान की फसल में काटने के बाद दानों में बहुत मॉइस्चर रहता है और जब हम इसको आड़त पे बेचते हैं या दूसरी जगह बेचते हैं तो इसमें जो मॉइस्चर होता है उसके हिसाब से इसमें कटौती की जाती है, क्योंकि अलग-अलग मॉइस्चर कंटेंट पे नमी के हिसाब से उसकी जो उपज है वो भी बदल जाती है। आज मैं इसी बात पे चर्चा करूंगा और कैलकुलेशन करूंगा कि अलग-अलग नमी पर कितनी उपज आती है। अगर आपकी दानों की नमी 30% है, 25% है, तो वो कितनी उपज हो जाएगी 15% पर या 17% पर या दूसरे किसी प्रतिशत पर। कुल मिला के हमें बात ये सीखनी है कि दानों में जो नमी है वो नमी बदलने पर उपज कितनी बदलती है और उसका क्या तरीका है, क्या उसका सूत्र है। इसलिए आप ये पूरा वीडियो देखिए, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये जानने के लिए कि नमी कम होने पर कितनी उपज में कमी आती है, ताकि आपको ये पता रहे कि 25-30% पर हमारी कितनी उपज है और 15% पर या 14% पर कितनी उपज हो जाएगी। तो इसके लिए आपको एक सूत्र सीखना होगा जिसको हम मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर कहते हैं। कि पहले आप इसको सीखें कि मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर एमसीएफ या नमी का जो सुधार गुणांक है वो कैसे निकालेंगे, उसको एमसीएफ लिख रहा हूं। पहले आपको इसकी कैलकुलेशन करनी होगी। तो मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर के लिए आप 100 माइनस जो दाने में आपकी नमी की मात्रा है उसको आप देखिए, दाने में कितनी नमी है उसको परसेंटेज में डिवाइडेड बाई 100 माइनस वो माइनस वो करना है जो जिस नमी पे हमें उपज निकालनी है, इसे हम स्टैंडर्ड मॉइस्चर हम कह सकते हैं या मानक नमी हम कह सकते हैं जिस पे हमें बेचनी है। अब ये 15% भी हो सकती है और 17% भी हो सकती है। तो मान लीजिए कि आपके दाने में नमी 25% है धान में और 17% पे हमें इसको निकालना है या 15% पे निकालना है। मान लीजिए कि दाने में जो नमी है कटाई के समय, दाने में नमी जो कटाई के समय है, कटाई के समय जो निकली, ये मान लेते हैं हम 25%। और जो आप बाजार में बेचने जा रहे हैं, आड़त पर या जहां बेचा जा रहा है, वहां जो नमी पे जो निकालते हैं उपज, वो मानक नमी मान लीजिए वो है 15%। इसमें इसको मान लेते हैं कि जो हमने अपनी फसल काटी थी धान की तो उसमें 25% नमी थी, और हालांकि ये 28% हो सकती है, 30% हो सकती है, कि मैं उदाहरण ले रहा हूं, ये 25% है। और जब आप बाजार पे बेचने गए, आड़त पे बेचने गए, तो वो जो उसकी उपज कैलकुलेट की जा रही है वो 15% नमी पे की जा रही है। तो इसका जो मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर होगा, एमसीएफ होगा 100 माइनस 25, ये वो नमी जो आपकी कटाई के समय थी, बेचते समय थी जब आप बाजार में बेचने गए, डिवाइडेड बाई 100 माइनस वो नमी घटाएंगे जिस पर वो खरीदा जाएगा। तो ये हम मान रहे हैं कि मानक नमी स्टैंडर्ड मॉइस्चर है 15 है।
तो 100 माइनस पंद्रह, सौ माइनस पच्चीस हो गया पिछहत्तर, सौ माइनस पंद्रह हो गया पिचासी। इसका मैंने कैलकुलेशन कर रखा है, पिचहत्तर बट्टे पिचासी, यह है zero point eight eight two. तो ये जो निकल के आया zero point eight eight two, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो 25% अगर नमी है दाने में और उसको हमें उपज बेचनी है 15% नमी पे, तो पहले आपको मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर निकालना होगा, वो है जीरो दशमलव आठ आठ दो। अब हम देखेंगे हमारी उपज कितनी है। मान लीजिए आपकी जो उपज है पंद्रह, जो 25% पे थी वो है 50 कुंटल, मान लेते हैं इसको हम 50 कुंटल आपकी जो उपज थी वो 25% नमी पर थी। तो 15% नमी पर कितनी होगी? तो 15% नमी पर जो उपज होगी, तो 25% की नमी है और 15% पर हमें उसको बेचना है। तो मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर में निकाला, यह आया zero point eight eight two और उपज कितनी है हमारी 50। तो जो आपकी उपज है जो आई है गुणा करेक्शन फैक्टर कितना है zero point eight eight two, तो उपज कितनी है आपकी प्राप्त हुई थी 50, करेक्शन फैक्टर है zero point eight eight two, तो ये आ जाएगा चौवालीस दशमलव एक। इसकी मैंने कैलकुलेशन करके रखी है, तो ये आ जाएगा चौवालीस दशमलव एक कुंटल। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपकी 50 कुंटल उपज 25% नमी पर थी, तो 15% नमी पर वो उपज घट करके 44 कुंटल हो जाएगी, लगभग 6 कुंटल आपकी उपज की कटौती की जाएगी या उस हिसाब से उसका जो रेट है वो कम कर दिया जाएगा। तो आपको जो रेट मिलेगा, जो रेट डिसाइड होगा वो 40 कुंटल पर मिलेगा या उस हिसाब से रेट कम कर लेंगे। तो वास्तव में जो 50 कुंटल की जो उपज है 25% नमी पे, वो घट करके 15% नमी पर कितनी हो जाती है, 44 कुंटल हो जाती है। तो ये हमको अगर फार्मूला पता होगा तो हम पता कर सकते हैं कि हमारी कितनी उपज है और नमी कितनी है, 15% या 17% पर हमारी कितनी उपज आएगी। तो आप इसको नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये सूत्र है। इसको मैं एक और आपको एग्जाम्पल से समझा देता हूं कि आ, कितनी उपज हमारी आएगी। तो ये एक मैंने आपको बताया कि 25% नमी पे जो उपज है 15% तक कितनी रह जाएगी, 50 क्विंटल वाली उपज। अब एक दूसरा एग्जाम्पल हम मान लेते हैं कि हमारी जो उपज है, ये मैंने इस पे कैलकुलेट कर रखा है। मान लीजिए हमारी जो यील्ड आ रही है धान की, वो उपज है हमारी 60 क्विंटल, और इसमें जो नमी है, नमी मान लीजिए दाने में कटाई के समय 30% है, और जो आपको बाजार में बेचना है जो मानक नमी है।
जो स्टैंडर्ड है, जो जिस पे खरीदा जाएगा, जो इसको हम मैंने मान लिया है सत्रह प्रतिशत, इसको माना है मैंने सत्रह प्रतिशत, तो हमारी ये उपज कितनी रह जाएगी। तो इस उदाहरण को फिर से समझें कि जब हमने अपनी धान की फसल काटी तो उसकी उपज हमें साठ कुंटल मिली और उसमें नमी तीस प्रतिशत थी। अब आप उसको बाजार में बेचने गए हैं, बाजार में जो नमी डिसाइड की जा रही है वो सत्रह प्रतिशत पे आपकी उपज खरीदी जा रही है। अब ये सोलह भी हो सकती है, चौदह भी हो सकती है, पंद्रह भी हो सकती है, इसको मैंने सत्रह मान लिया है। तो इसका मुझे एमसीएफ मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर निकालना पड़ेगा। तो सौ माइनस दाने में नमी जो आपकी कटाई के वक्त है वो कितनी है, तीस, डिवाइडेड बाई सौ माइनस मानक नमी जिसपे वो खरीदा जाएगा, यहां मैंने कितना माना है सत्रह, तो ये हो जाएगा सौ माइनस तीस सत्तर, सौ माइनस सत्रह ये हो गया तिरासी। तो इसका जो गुणांक निकला सत्तर डिवाइडेड बाई तिरासी वो हो गया zero point eight four three. तो ये आपका गुणांक निकला आया। अब इस पर उपज कितनी आपको प्राप्त होगी, वास्तविक उपज जो होगी सत्रह प्रतिशत नमी पर, उपज सत्रह प्रतिशत नमी पर जो होगी, जो आपकी उपज वास्तव में आई साठ कुंटल गुणा एमसीएफ, तो ये हो जाएगा साठ गुणा zero point eight four three, तो ये हो जाएगा साठ गुणा zero point eight four three पचास दशमलव पांच आठ कुंटल। तो जो आपकी उपज साठ कुंटल थी तीस प्रतिशत नमी पर, वो अब घट करके कितनी रह जाएगी, पचास दशमलव पांच आठ कुंटल रह जाएगी। तो आप इसको इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। ये मत समझिए कि नमी आधी रहेगी तो उपज भी आधी रह जाएगी, कि तीस प्रतिशत नमी है और उसको हम पंद्रह प्रतिशत पर निकाल रहे हैं तो हमारी उपज आधी रह जाएगी, ऐसा नहीं होगा। इसका ये सूत्र होता है, अगर ये पंद्रह प्रतिशत होता तो सौ माइनस पंद्रह ये पिचासी आ जाता, तो ये गुणांक बदल जाता, लगभग इतना ही इसके आसपास आता, बहुत ज्यादा अंतर नहीं आता। तो इस बात को आप ध्यान रखें कि जब भी आप उपज बेचें, खासतौर से धान की, इसमें नमी बहुत ज्यादा ध्यान दिया जाता है। तो हमारी उपज कितनी है, नंबर एक ये आपको बात पता होनी चाहिए। नंबर दो, जब आप उसको बाजार में ले गए हैं तो उसमें कितने नमी है, पच्चीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत, कितनी उसके अंदर नमी है। नंबर दूसरी बात आपको ये पता होनी चाहिए। तीसरी बात ये पता होनी चाहिए कि वो कितनी नमी पर खरीदा जा रहा है या कटौती कितने परसेंट नमी पर की जा रही है। तो उससे आप क्या करेंगे, पहले आप एमसीएफ निकालेंगे, सौ माइनस जो आपके दाने में नमी है कटाई के वक्त वो डिवाइडेड बाय हंड्रेड माइनस मानक नमी, मानक नमी वो नमी है जिस पर वो खरीदा जाएगा। तो इसके केस में क्या था, कटाई के वक्त दाने में नमी कितनी थी, तीस प्रतिशत, बाजार में खरीद हो रही है सत्रह प्रतिशत पर, तो इसका मॉइस्चर जो करेक्शन फैक्टर है, गुणांक है, वो सौ माइनस तीस डिवाइडेड बाय सौ माइनस सत्रह, सौ माइनस तीस सत्तर हो गया और सौ माइनस सत्रह तिरासी, zero point eight four three. अब ये जो गुणांक आया है आपको अपनी उपज से गुणा कर देना है उसको। तो आपकी उपज कितनी आई थी, साठ क्विंटल, एमसीएफ से गुणा कर दिया, साठ गुणा zero point eight four three पचास दशमलव पांच आठ क्विंटल। तो इसका मतलब कि जो आपकी जो साठ क्विंटल की जो उपज थी अब वो पचास दशमलव पांच आठ क्विंटल मानी जाएगी। तो बाजार का जो रेट चल रहा होगा उस रेट से ये उपज आपकी खरीदी जाएगी। तो वास्तविक उपज सत्रह प्रतिशत नमी पर अब ये मानी जाएगी, साठ क्विंटल नहीं मानी जाएगी क्योंकि उसमें नमी की कटौती की गई है। तो इसी तरह से आप दूसरे एग्जाम्पल भी कर सकते हैं। आपको ये बहुत महत्वपूर्ण जानना कि नमी निकालने का सूत्र क्या है। अब जो नमी निकाली जाती है वो grain moisture मीटर होते हैं, उससे निकाली जाती है। आप उसको खरीद भी सकते हैं, खुद निकाल सकते हैं। और फार्मूला आपको पता होना चाहिए इसका सूत्र क्या है। तो इसका सूत्र यह है कि मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर हम कैसे निकालते हैं। जैसे मक्का है, मक्का में भी नमी पे खरीदा जाता है, तो जो फसलें जो नमी पे देखी जाती हैं, बेची जाती हैं, उसके लिए इसको निकालना बहुत जरूरी है। खासतौर से धान में बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि धान में कटाई के वक्त बहुत ज्यादा मॉइस्चर होता है और उसको नमी के साथ अनुसार उसकी कटौती की जाती है। तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप नोट करके रखें और जब भी जरूरत पड़े इसी सूत्र का प्रयोग करें ताकि आप जान सकें कि वास्तव में नमी की कटौती होने पर यह उपज कितनी होगी। इसी तरह के लेक्चर्स को देखने के लिए कृषि किसान प्लेलिस्ट देखिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।